Welcome back friends, V P N gardening and tourism में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज है पाँच सितंबर दो हज़ार इक्कीस रविवार। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए एक बार फिर से गोगामेडी जा रहा हूं, वहां की लेटेस्ट अपडेट लाने के लिए। दोस्तों हमने पिछली वीडियो में देखा था एक तारीख को कि जो भी भक्तजन आ रहे हैं वो मंदिर बैरिकेटिंग के नज़दीक गोगामेडी में आके दर्शन कर रहे हैं और गोरख टीला के अंदर जो दो नंबर गेट है जहां तक पहले दर्शन भक्तों को दिए जा रहे थे वहां तक दर्शन करने की अनुमति है अभी। तो उस बात को दोस्तों लगभग पाँच दिन हो गए। पाँच दिन के बाद वहाँ क्या सिचुएशन है उसके लिए मैं एक बार फिर से गोगामेडी जा रहा हूँ। तो दोस्तों मैं पहुँच चुका हूँ रेलवे स्टेशन और छः बज के पच्चीस मिनट हो चुके हैं। आप सामने जो रेलवे की घड़ी चल रही है उसमें आप समय देख सकते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ टिकट ले लिया और मेरी जो ट्रेन है वो आप सामने दृश्य देख रहे हो। ये ट्रेन गंगानगर से सादुलपुर की ओर जाती है जो लगभग साढ़े छः बजे हनुमानगढ़ से निकलती है। तो दोस्तों चलिए मैं फटाफट मेरी ट्रेन ले लेता हूँ। ये आप सामने ओवर ब्रिज का दृश्य देख रहे हो। दोस्तों मुझे दूसरे प्लेटफॉर्म पर जाना पड़ेगा। ये दोस्तों ऊपर का दृश्य मैं आपको दिखा रहा हूँ, हनुमानगढ़ रेलवे स्टेशन का आप दृश्य देख रहे हो। तो चलिए दोस्तों मैं फटाफट ट्रेन में अपनी सीट पर बैठ जाता हूँ क्योंकि एक दो मिनट के बाद ये ट्रेन निकलने वाली है। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ रेलवे स्टेशन और अभी छः बज के अट्ठाईस मिनट हो चुके हैं और ये ट्रेन दोस्तों छः बज के तीस मिनट पर चलने वाली है। तो लगभग दो मिनट बाकी बचे हैं। चलिए मैं ये इस डिब्बे में बैठ जाता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों मैं हनुमानगढ़ रेलवे स्टेशन पहुंच चुका हूं और मैंने अपनी सीट के लिए इस डब्बे में प्रवेश कर लिया है। तो चलिए दोस्तों डायरेक्ट मिलेंगे हम गोगामेडी। तो दोस्तों हम आ चुके हैं गोगामेडी और ये यहाँ का जो फाटक है उसका दृश्य आप देख रहे हो। ये देखिए दोस्तों, जल्दी हमारी ट्रेन रेलवे स्टेशन पहुंचने वाली है। तो दोस्तों रेलवे स्टेशन पे कितनी भीड़ है उसका भी दृश्य मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। हमारी ट्रेन पहुंच चुकी है रेलवे स्टेशन। ये देखिए दोस्तों, आज दोस्तों इतनी ज़्यादा भीड़ नहीं है। पिछली बार मैंने रेलवे स्टेशन का आपको दृश्य दिखाया था, काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी। आज हल्के फुल्के ही यात्री हमें यहाँ नज़र आ रहे हैं। ये देखिए दोस्तों। तो दोस्तों हमारी ट्रेन रेलवे स्टेशन गोगामेडी पहुंच चुकी है। अब हम यहाँ से उतरेंगे और यहाँ के बाहर का जो दृश्य है वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ।
ये दोस्तों यहाँ जो यात्री उतर रहे हैं इस ट्रेन में आए हैं उनका दृश्य आप सामने देख रहे हो। कोई खास यात्री यहाँ नहीं है दोस्तों, थोड़े बहुत यात्री आपको सामने उतरते हुए नजर आ रहे हैं। तो चलिए मैं फटाफट आपको रेलवे स्टेशन के बाहर ले चलता हूँ। ये दोस्तों यहाँ का मुख्य दरवाज़ा। दोस्तों यहाँ से यात्री दो दिशाओं में जाने वाले हैं, एक तो सीधा निकलेंगे गोरख टीला की ओर, दूसरे मेन गेट से बाहर जहाँ से मैं निकला हूँ ये गोगामेडी की ओर। तो यहाँ आपको यात्री कम ही नजर आएंगे दोस्तों। तो दोस्तों आप जो दृश्य देख रहे हो रेलवे स्टेशन गोगामेडी का दृश्य देख रहे हो, जो यात्री अभी हनुमानगढ़ से चलकर गोगामेडी मंदिर पे आए हैं उन सभी का ये दृश्य है। तो यहाँ से मैं आपको डायरेक्ट ले चलता हूँ गोगामेडी मुख्य दरवाजे के सामने। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ मुख्य दरवाज़ा गोगामेडी मंदिर के बिल्कुल सामने, जो कि मेन रोड पे स्थित है। और ये दोस्तों यहाँ का आजू बाजू का मैं व्यू दिखा देता हूँ। दोस्तों आज एक चीज़ यहाँ नोट करने वाली है, यात्रियों की संख्या हमें कुछ भी दिखाई नहीं दे रही। ये देखिए दोस्तों, दोनों तरफ आप देखेंगे यहाँ यात्रियों की संख्या हमें बिल्कुल ही कम दिखाई दे रही है। जो यात्री अभी रेलवे स्टेशन से आ रहे हैं उनका दृश्य आप सामने देख रहे हो। दोस्तों आज पाँच तारीख हो गई, गोगा नवमी से पहले जितने भी यात्री यहाँ आते थे वो सब के सब यू पी साइड के यात्री यहाँ आना जाना उनका चालू था। और अभी दसवीं के बाद दोस्तों पंजाब और हरियाणा, अभी जितने भी यात्री हमें नज़र आएंगे वो सब पंजाब और हरियाणा के यात्री हमें देखने को आज ज़्यादा मिलेंगे। तो ये देखिए दोस्तों कुछ भक्तों की टोलियां जा रही हैं टाटा एस पे। और यहाँ जो सामने का गेट है दोस्तों वो खुला हुआ है, सामने से जो गाड़ियाँ आ रही है वो आप देख रहे हो, सभी हरियाणा नंबर की गाड़ियाँ दोस्तों यहाँ आते हुए हमें नज़र आ रही है। दोस्तों हालांकि ये नहीं है कि हमें यू पी के यात्री दिखाई नहीं देंगे, यू पी के भी यात्री चलते रहेंगे, परंतु उनकी संख्या आज कम होगी। तो दोस्तों ये बैरिकेटिंग कुछ दिन पहले प्रशासन ने खाली करवा के यहाँ पुलिस वाले लगा दिए थे, आज यहाँ कोई नहीं देखने को मिल रहा, सभी दरवाजे ओपन है। दोस्तों आज मैं इस दरवाजे से जा रहा हूँ और आते वक्त जो दूसरी तरफ बैरिकेटिंग पिछली वीडियो में आपने देखी जो भक्त लांग रहे थे उस दरवाजे से बाहर आने वाला हूँ। तो दोनों दरवाजों का आपको मैं आज दृश्य दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों काफ़ी बड़ा एक संघ है जो मंदिर की ओर बढ़ रहा है और यहाँ भी दोस्तों काफ़ी भक्तजन आते हुए आपको नज़र आ रहे होंगे। दोस्तों पीछे धूप है, इसकी वजह से सुबह सुबह का टाइम है अभी तो क्लियर नहीं दिख रहा। ये देखिए दोस्तों जो हरियाणा के भक्तजन है वो पिकअपों के ऊपर बैठ के गाड़ियां भर भर के यहाँ आ रहे हैं। ये दोस्तों मंदिर के सामने का प्रांगण।
काफ़ी भक्तों का अंबार लगा हुआ है दोस्तों यहाँ। ये दोस्तों यहाँ का जो बाजार लगता है उसका दृश्य आप सामने देख रहे हो। तो मैं इन मार्केट को दिखाते हुए दोस्तों आपको मंदिर प्रांगण की ओर ले चलता हूँ और वहाँ क्या कुछ दृश्य है वो भी मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। दोस्तों सामने आप राजस्थान के जहाज की सवारी देख रहे हो, यानी ऊंट। और ये दोस्तों यहाँ का जो बाजार है वो लगा हुआ है, भक्तों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है। ये देखिए दोस्तों, ये आपको मैं ऊंट का दृश्य दिखा देता हूँ। दोस्तों ये राजस्थानी जहाज यानी ऊंट, जो भक्तजन बाबा के दर पे आते हैं वो इस ऊंट की सवारी का मजा लेते हैं, क्योंकि ऊंट सबसे ज़्यादा राजस्थान में पाया जाता है और Gogamedi सबसे बड़ा वो स्थान है जहां ऊंटों का मेला लगता है। दोस्तों पिछले दो साल से यहां मेला नहीं लग रहा ऊंटों का भी। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ इस मार्केट में आपको काफ़ी ज़्यादा भीड़ दिखाई दे रही होगी और पीछे दोस्तों ऊंट सजे हुए काफ़ी आपको दिख रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, जो मार्केट है उनमें खरीदार अभी अच्छे भले हमें दिख रहे हैं। दोस्तों इस मेले में सबसे ज़्यादा हमें jaharveer Goga ji का जो घोड़ा है उसके निशान देखने को मिलेंगे। ये देखिए, ये सब घोड़े बिकने के लिए यहाँ सजे हुए हैं। जो भी यूपी वाले भक्त हैं वो विशेष करके दोस्तों यहाँ इन घोड़ों को जोड़े में लेके जाते हैं। मतलब जितने यात्री आते हैं सभी के हाथ में जाते वक्त आपको यहाँ घोड़े जरूर नजर आएंगे। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ मंदिर प्रांगण के बिल्कुल सामने और ये दृश्य आप मंदिर का भव्य नज़ारा देख रहे हो दोस्तों। ये देखिए मौसम भी काफ़ी साफ है आज, कल और परसों दो दिन यहाँ लगातार बारिश हुई है। आज उमस भरा हुआ मौसम है। और ये बाबा के मैं आपको दर्शन करवा देता हूँ दोस्तों। ये देखिए, आप डायरेक्ट बागड़ धाम के दर्शन कर रहे हैं दोस्तों। V P N gardening and tourism आपको डायरेक्ट बाबा के दर्शन करवा रहा है, वो भी घर बैठे। तो दोस्तों एक संघ जा रहा है ढोल नगाड़े के साथ बाबा के मंदिर की ओर। तो चलिए मैं इनको फॉलो करता हूँ और जो डेरों की धुन है वो सुनवाता हूँ दोस्तों इनकी मैं।
दोस्तों मैं आ चुका हूं मंदिर प्रांगण के बिल्कुल सामने और सामने का आप बागड़ धाम का भव्य नज़ारा देख रहे हो। ये देखिए दोस्तों, और जो भी भक्तजन आ रहे हैं दोस्तों उनका भी मैं आपको व्यू दिखा देता हूं। ये देखिए दोस्तों, जो भी भक्तजन आ रहे हैं वो सामने के इस जाल के पेड़ पर अपनी मनोकामनाओं के धागे बांधते हुए आपको नजर आ रहे होंगे। और इस जाल के पेड़ पे दोस्तों धागे कितने बंधे हुए हैं इसका अंदाजा भी नहीं लगाया जा सकता। जितने भी यात्री यू पी वाले आते हैं या पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश, दिल्ली, सब के सब यहाँ एक डोरी बांध के जाते हैं दोस्तों। और ये बाबा के मंदिर का भव्य नज़ारा दोस्तों, आप सामने मंदिर के बिल्कुल सामने का दृश्य देख रहे हो। दोस्तों ये गोगा जी का निशान आप देख रहे हो, ये गोगा जी की स्पेशल निशानी है दोस्तों। जो भी भक्त गोगा जी के यहाँ आते हैं तो ये बड़ा निशान लेके अवश्य ही आते हैं। देखिए काफ़ी बड़ा संघ है, फोटोग्राफी करवा रहा है अपना। ये देखिए दोस्तों फोटो सेशन चल रहा है गोगा जी के मंदिर के साथ। और इनका निशान देखिए दोस्तों काफ़ी बड़ा है, ये बाबा के दर पे अपने गांव से लेके आते हैं स्पेशल। ये हरियाणा का ग्रुप है दोस्तों, जो भी भक्तजन ये आप सामने देख रहे हो वो हरियाणा के हैं। दोस्तों मंदिर का साइड व्यू मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, आप मंदिर का साइड का व्यू देख रहे हो, बिना किसी रुकावट के, बिना किसी बैरिकेटिंग के। ये साइड का पोस्ट था दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, जो भक्तों का हुजूम गोगामेडी मंदिर पे आया हुआ है, गोगा जी के मंदिर के बिल्कुल सामने का दृश्य आप देख रहे हो। ये देखिए दोस्तों, जो इनका निशान है वो नज़दीक से मैं आपको दिखा देता हूँ। काफ़ी भारी भरकम होता है दोस्तों और काफ़ी इसकी हाइट होती है। ये देखिए तो दोस्तों आपको मैं ले चलता हूँ जहाँ से गोगा जी के दर्शन हो रहे हैं, यानी बाबा हाजी रतन जी की कुटिया के बिल्कुल सामने, जहाँ से जो भक्तजन आ रहे हैं वो दर्शन कर रहे हैं। तो वहाँ का भी मैं आपको व्यू आज और एक बार दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ काफ़ी ज़्यादा भीड़ मुझे सामने दिख रही है, पीछे इतनी भीड़ नहीं थी, यहाँ काफ़ी भीड़ है। ये देखिए दोस्तों, सिद्ध पीर बाबा हाजी रतन की कुटिया के सामने का दृश्य है। और ये गोगा जी के मंदिर के सामने जो भक्तजन अपना पूजा पाठ करते हुए। और इस साइड दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ जो धूना चल रहा है, जहाँ बाबा के नारियल चढ़ाए जाते हैं। ये देखिए दोस्तों, काफ़ी भक्त यहाँ बैठ के पाठ पूजा करते हुए आपको नज़र आ रहे हैं।
और भीड़ का नज़ारा देख रहे हो दोस्तों, आज पिछली एक तारीख के मुकाबले थोड़ी मुझे ज़्यादा भीड़ दिखाई दे रही है। ये देखिए दोस्तों, आखिरी स्थान यही है जहां से आप बाबा के दर्शन कर सकते हो, इससे आगे किसी को भी जाने की इजाज़त नहीं है। ये सामने का दृश्य प्रांगण दोस्तों गोगामेडी मंदिर के बिल्कुल। दोस्तों गोगा जी के मंदिर प्रांगण के आजू बाजू आपको सबसे ज़्यादा डेरों वाले ही नजर आएंगे, डेरों बजते हुए, मतलब काफ़ी मधुर संगीत दोस्तों सुनने को यहाँ सभी भक्तों को मिलता है। तो मैं अपना व्यू दिखा रहा हूँ दोस्तों, और मेरे पीछे का साइड का व्यू आप देख रहे हो। ये देखिए दोस्तों, पीछे काफ़ी तेज़ धूप है इसलिए क्लियर नहीं आ रहा। जो भक्त आ रहे हैं दोस्तों दर्शन कर रहे हैं और वापस जा रहे हैं, मतलब ज़्यादा यहाँ भीड़ भाड़ नहीं हो रहा। और दोस्तों ये कुछ भक्त हैं जो V P N gardening and tourism को लगातार देख रहे हैं पिछले दो सालों से। चलिए इनसे बातचीत करते हैं।
राम राम दोस्तों, नमस्कार आप सभी ने और सत श्री अकाल। हम पंजाब से हैं, तो हम भाई का चैनल देखते थे, आज भाई मिल गए हैं V P N tourism and gardening. So जो गोगामेडी टेम्पल मेले के बारे में जो जानकारी है लोगों तक सही जानकारी जो पहुंच पहुंचती कर रहे हैं, तो भाई का दिल से धन्यवाद है, क्योंकि काफ़ी लोगों के फ़ोन आ रहे हैं जो भक्त हैं बाबा के कि इस बार मेला लगेगा या नहीं लगेगा, तो उस जानकारी को जो है मेले की पूरी जो अपडेट है उसको लोगों तक पहुंचा रहे हैं अपने यूट्यूब चैनल के जरिए। सो भाई को मिलकर अच्छा लगा और भाई आपकी वीडियो है जो बहुत अच्छी लगती है हमें, हम पंजाब से हैं। सो गुड लक वीरे, बेस्ट ऑफ लक।
तो दोस्तों इस पंजाब के साथी ने अपने जो विचार थे वो हमारे साथ साझा किए। दोस्तों किसी भी व्यक्ति को आप अगर फॉलो करते हो और वो व्यक्ति अचानक से आपके सामने आ जाए तो उस खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता दोस्तों। तो ऐसी ही सिचुएशन इन भक्तों के साथ है। वैसे दोस्तों यहाँ कम से कम दस से बारह ऐसे व्यक्ति मुझे मिल जाते हैं हर बार जब भी मैं फ़ोटो शूट करने आता हूँ। और दोस्तों मेरे मुख पे हमेशा मास्क होता है, उसके बावजूद ये भक्त मुझे पहचान लेते हैं, क्योंकि जब भी मैं अपना फ्रंट का व्यू दिखाता हूँ तो दोस्तों मेरे मुख पे मास्क होता है हमेशा। तो वहीं से ये जो दर्शक है, जो मेरे सब्सक्राइबर है, वो इस बात को पकड़ लेते हैं और काफ़ी खुशी होती है दोस्तों इनको भी और मुझे भी कि जो मैं यहाँ मेहनत कर रहा हूँ, जो जानकारी अपने दर्शकों तक पहुँचा रहा हूँ, तो उसको देखकर जो मेरे दर्शक है वो संतुष्ट हैं। तो दोस्तों ये था आज का गोगामेडी मंदिर का दृश्य है। अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में गोरख टीला की ओर लेके जाने वाला हूं। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं। और ये दोस्तों एक काफ़ी बड़ा ग्रुप बैठा है यहाँ। और दोस्तों सामने की बैरिकेटिंग, जैसा कि मैंने आपको बताया था आते वक्त मैं दूसरे गेट से आऊँगा, तो उसी गेट से आ रहा हूँ। ये गेट आज ओपन है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं ब्रेक के बाद।